और आज जो है वो हम पांचवी मोहर से शुरू कर रहे हैं। तो आप लोग साथ में हो। अब तक की बात मैं विश्वास और आशा रखता हूँ कि आपको समझ में आई है और आप पूरी तरह से उसको सीख पाए हो। अ, मेरा आपसे एक निवेदन है कि यह जो अभ्यास चल रहा है इन दिनों में आप प्रकाशित वाक्य का रीडिंग रखें प्यारो। प्रकाशित वाक्य के जो जो अध्याय है जो हम चला रहे हैं वो, और आगे भी आप पढ़ते रहिए। नहीं, बहुत सारी बातें आपको समझ में आएगी क्योंकि साथ में अभ्यास भी चल रहा है, इसलिए आपको बहुत कुछ समझ में आने लगेगा। यहाँ आज जो हम देखने वाले और वो है पांचवी मुहर। जब सातों मुहर में से चार मुहरें खोली गई, वो चार अलग अलग घोड़े और घुड़सवार के बारे में थी, पर अब यहाँ पर पांचवी मुहर बहुत ही अलग मुहर है। पिछली चार मुहरों से और दूसरी मुहरों से ये बहुत अलग है, क्योंकि यह विशेष करके उस समय के विश्वासियों की मृत्यु, उनकी शहादत के बारे में, बारे में है यह। और बहुत सारे विश्वासी लोग इस समय में, विशेषकर यह जो क्लेश काल का समय है उसमें बहुत भारी मात्रा में सताए जाएँगे और बहुत सारे लोग अपने विश्वास में दृढ़ रहेंगे और अपनी जान की कीमत अदा करेंगे वो प्यारो उस विश्वास के बदले में, क्योंकि उनको सच्चाई पता चल चुकी होगी। और प्यारो बहुत सारे लोगों का मानना इसमें यह है कि पवित्र आत्मा इस समय रैप्चर के समय उठा लिया जाएगा, इसलिए नीचे पृथ्वी पर ये सब घटनाएँ होगी ने ये सब बातें, पर ऐसा नहीं है प्यारो, पवित्र आत्मा उठा लिया नहीं जाएगा। जैसे हम पुराने नियम में भी देखते नहीं, पवित्र आत्मा काम कर रहा था, है ना, अलग-अलग समय पर अपना काम कर रहा था, वैसे ही इस काल में भी, क्लेश काल में भी पवित्र आत्मा अपना काम जारी रखेगा। पर कैसे जारी रखेगा तो ये बात हम सीखने वाले हैं, है ना। तो बहुत भारी पैमाने में जब ये पांचवी मोहर खोली जाएगी प्यारो, बहुत सारे लोग सुसमाचार वहां पर प्रचार करते होंगे और बहुत सारे लोग यहाँ पर विश्वास में जुड़ जाएँगे प्यारो, बहुत सारे लोग उद्धार पाएँगे उस समय में। इस, इस आयत को हम पढ़ते हैं, प्रकाशित वाक्य आठवां अध्याय पहली दूसरी आयत। जब उसने पांचवी मोहर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उन प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण, उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी, वध किए गए। क्या लिखा है? उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी, मतलब यहाँ पर वो लोग होंगे जो परमेश्वर के गवाह बनेंगे, प्रभु के लिए बोलने वाले बनेंगे, प्रभु के नाम का, प्रभु के सुसमाचार का, अनुग्रह के उस सुसमाचार का प्रचार करने वाले बनेंगे। और यह उनके सताव का और विनाश का कारण बनेगा, क्योंकि वो सीधे ही एंटी क्राइस्ट के टारगेट में आ जाएँगे प्यारो वहां पर। और ये लोग यहाँ पर वध हुए। और लिखा है दसवीं आयत, और उन्होंने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, हे स्वामी, हे पवित्र और सत्य, तू कब तक न्याय न करेगा और पृथ्वी के रहने वालों से हमारे लहू का पलटा कब तक न लेगा? और उनमें से हर एक को श्वेत वस्त्र दिया गया और उनसे कहा गया कि और थोड़ी देर तक विश्राम करो, जब तक कि तुम्हारे संगी दास और भाई जो तुम्हारी नाई वध होने वाले हैं उनकी भी गिनती पूरी न हो। यार उस समय में जो मृत्यु पाएँगे नहीं, मृत्यु के बाद आ, हम जानते हैं कि आ, कोई भी विश्वासी धर्मी व्यक्ति अगर मृत्यु होता है तो वो परमेश्वर की उपस्थिति में जो अलग स्थान रखा गया है, पैराडाइज जिसको बोलते हैं, वहाँ पर वो जाता है। और यहाँ पर वो बात का वर्णन किया गया है कि जब उसने पांचवी मोहर खोली तो क्या हुआ कि वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा, जो प्राण ये बोल रहे हैं कि प्रभु तू, तू कब तक नहीं, हमारे लहू का पलटा कब तक न लेगा, और उनमें से हर एक को श्वेत वस्त्र दिया गया। अब ये लोग कौन हो सकते हैं? आप, आप जरा गौर कीजिए, आप अगर भजन संहिता पढ़ते होंगे तो आपको ध्यान में होगा दाऊद और जो भजनकार है उनकी ये प्रार्थनाएँ थी, वह मूसा भी है, कोरावंशी भी, उनकी ये प्रार्थनाएँ, ऐसी प्रार्थनाएँ आप भजन संहिता में पढ़ोगे कि प्रभु कब तक ये होगा, मेरे दुष्टों का बदला मैं कब देखूँगा, नहीं, ऐसी अलग-अलग प्रार्थना है। तो यह प्रार्थनाएँ यहूदी लोगों की प्रार्थनाएँ हो सकती है, नहीं, और इसीलिए यह समय, ये जो प्राण है, को देखा ये बात है, वो, वो यहूदी लोग होंगे जो इस समय में विश्वास करेंगे और परि-, अपना मन परिवर्तन करेंगे, मन फिराएँगे। ये लोगों की ये आत्मा है। और ये लोग बोल रहे हैं कि भाई कब होगा, तब प्रभु बोलते हैं कि यहाँ पर लिख-, लिखा है कि उनमें से हर एक को श्वेत वस्त्र दिया गया जब तक कि तुम्हारे संगी दास, मतलब और भी दूसरे हैं जो इस सात साल के क्लेश काल के दौरान शहीद होने वाले हैं, और जब वो पूरे हो जाएँगे, वो संख्या उनकी गिनती लिखा है कि तब ये बात होगी, वो हम आगे अभी देखने वाले हैं। और इसीलिए यह सील, ये पांचवी मोहर जब खोली गई है तो ये बहुत ही, यहाँ पर आप वेदी देख सकते हो, जो मंदिर के अंदर जो वेदी होती है और उस वेदी के नीचे के तले वहाँ पर आप उन संतों को देख पाते हो जो इस काल में, क्लेश काल के समय में वध किए गए या तो शहीद हुए हैं। तो ये उनके बारे में ये वर्णन किया गया है। दूसरा है नेक्स्ट, छठी मोहर।
छठी मुहर क्या बताती है प्यारो? इस मुहर, ये मुहर जब खोली जाएगी छठी मुहर, तब अवकाश में बहुत भारी डिस्टर्बेंस होगा, जिसको बोलते हैं कॉस्मिक डिस्टर्बेंस। ये मुहर के खोले जाने से देख पा सकते हैं, जो यहाँ पर वचन में लिखा है। यहाँ लिखा है, जब उसने छठवीं मुहर खोली तो मैंने देखा कि एक बड़ा भूईडोल, मतलब भूकंप हुआ, और सूर्य कंबल की नाई काला और पूरा चंद्रमा लोहू का सा हो गया, है ना। लिखा है, और आकाश के तारे पृथ्वी पर ऐसे गिर पड़े। देखो इसमें क्या-क्या घटनाएं आकार ले रही है। आप ऐसा ही समय नहीं रहेगा क्लेश काल का, बहुत भारी समय है ये। सूर्य कैसे हो जाएगा? एक तो भूकंप हो रहा है, सूर्य कंबल की नाई काला हो गया है, पूरा चंद्रमा लहू का सा हो गया है। ये हो सकता है कि सूर्य ग्रहण की यहाँ पर भी बात हो सकती है। और आकाश के तारे पृथ्वी पर ऐसे गिर पड़े जैसे बड़ी आंधी से हिलकर अंजीर के पेड़ में से कच्चे फल झड़ते हैं। अब मत्ती रचित सुसमाचार में हम देख पाते हैं कि वहां पर आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी, नहीं ये बात लिखी है। वो ये बात है प्यारो, यही बात से जुड़ी हुई है कि ग्रहों नक्षत्रों में बहुत भारी बदलाव आएगा उनके स्थानों में। वो ये समय होगा, क्लेश काल का समय होगा, जिसमें ग्रहों नक्षत्रों में बहुत भारी मात्रा में बदलाव आएगा प्यारो, और इसलिए ये बात लिखी गई है। और लिखा है कि और आकाश ऐसा सरक गया जैसा पत्र लपेटने से सरक जाता है। और लिखा है हर एक पहाड़ और टापू अपने अपने स्थान से टल गया। अब आप सोचो प्यारो, इस संसार में ऐसी ऐसी घटनाएं, बहुत सारे तारों की जैसे बौछार हो रही हो, बारिश हो रही हो, ऐसा समय आप, आपको देखने मिल सकता है अगर आप लेफ्ट बिहाइंड हुए तो, है ना। पर वो ही लेफ्ट बिहाइंड होंगे जो लाउदीकिया की कलीसिया की माफक जीवित कलीसिया नहीं है, मतलब अपने आप को परमेश्वर के साथ के संबंध से अलग रखी है, जो सोई हुई, सोए हुए लोग हैं, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह के बलिदान को बहुत सामान्य समझा है, है ना। तो वे लोगों की बात है, वो लोगों को ये सब बातें वहां पर ध्यान में आएगी क्लेश काल के समय में। और देखिए प्यारे, यहाँ पर कैसी बात है कि एक पहाड़, एक पहाड़, अब यहाँ पर लिखा है हर एक पहाड़, मतलब इस संसार में ये ऐसा भूईडोल होगा, मतलब ऐसा भूकंप होगा कि सब हिल जाएगा प्यारो। अभी कुछ समय पहले दिल्ली में आया था, हमने, मुझे पता है 2001 के साल में मैंने खुद वो महसूस किया है, वो बहुत भारी भूकंप यार, लोग बड़ी दहशत में आ गए थे।
बहुत भारी दहशत में। पर ये समय कैसा होगा प्यारा, आप सोचो, ऐसा भूकंप जो कभी ऐसा शायद देखा ना होगा। एक एक पहाड़ हिल गया, ठीक है, और टापू अपने अपने स्थान से टल गए। इसका मतलब है कि जो टापू है टल गए का इसका मतलब वहां से हट गए, इसका मतलब क्या है प्यारो? क्या होगा? समुद्र में भारी मात्रा में सुनामी आ सकती है, बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारे जो समुद्री तट है वहां पर सुनामी आ सकती है, ऐसा समय होगा। और लिखा है दूसरी बात पंद्रहवीं आयत, पृथ्वी के राजा और प्रधान और सरदार और धनवान और सामर्थी लोग और हर एक दास और हर एक स्वतंत्र पहाड़ों की खोहों में और चट्टानों में जा छिपे। प्यारो, आप सोचे, आज जितने जितने लोगों पे पा, के पास बहुत भारी मात्रा में धन है, धन के कुबेर समझे जाते इस समय के बहुत बड़े नामी लोग, क्योंकि उनके पास बहुत बड़ा धन है। और यहाँ पर ये समय है प्यारो, उनका धन उनको बचा नहीं पाएगा, उनके बंगले उनको बचा नहीं पाएंगे, उनके महल उनको बचा नहीं पाएंगे, उनकी सिक्योरिटी सिस्टम उनको बचा नहीं पाएगी, क्योंकि ये परमेश्वर का क्रोध का समय है प्यारो, ये परमेश्वर के क्रोध का समय है। लिखा है कि वो लोग पहाड़ों में और ऐसी जगहों पर जा छिपेंगे और कहेंगे कि चट्टान से हम पर गिर पड़ो। मतलब वो इतने हतोत्साहित हो जाएंगे, डिप्रेस हो जाएंगे कि यार हमारे हमारे पैसे, हमारी धन दौलत क्या काम की, और वो कहेंगे कि इससे तो अच्छा मर जाना है। और इसलिए लिखा है वो बोलते हैं कि हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मुंह से जो सिंहासन पर बैठा है उसके प्रकोप से छिप लो। उनको बहुत अच्छे से पता होगा, उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि यह मेमने का प्रकोप है, मतलब यीशु मसीह का प्रकोप है प्यारो। वो कृपासन पर था, पर अब वो न्यायासन पर है। इस समय की बात है, अभी भी कृपासन पर है प्यारो, पर जिस दिन रप्चर हो गया वो कृपा का समय पर से, वो कृपासन पर से हट जाएगा वो, और वो न्यायासन पर होगा प्यारो, वो न्यायासन पर होगा। और इसीलिए ये पूरा अधिकार, न्याय करने का पूरा अधिकार पिता ने पुत्र को दिया हुआ ऐसा लिखा है। तो ये वो उनके उनके जजमेंट यहाँ पर प्रभु जाहिर कर रहे प्यारो। इन धनवानों ने बहुत लेट मन फिराया, ऐसा मैं बोल सकता हूँ, बहुत लेट ये प्रार्थना की इन्होंने, समय हाथ से निकल चुका था। प्यारो, कहीं ऐसा ना हो कि हम भी ऐसे ही लॉकडाउन पीरियड और प्रभु के कृपा के समय को बिता दें, अपनी गपशप में, अपनी मस्ती में, मन मस्ती में और मन मर्जी में बिता दें, और वो समय रोने का समय ना आ जाए। प्यारो, जागते रहे और अपनी आग को जगाए रखे, को बुझने ना दे, ठंडे ना बन जाए, गुनगुने ना रहे प्यारो। नहीं, ठंडे लोगों को तो इसमें जाना ही है, पर गर्म भी नहीं, बिल्कुल ऐसे हो जाए कि नहीं कि जो परमेश्वर को प्रसन्न करने वाले हैं। तो ये बात हमें ध्यान में लेनी है प्यारो। यह साढ़े तीन साल का ऐसा समय है प्यारो कि जिसमें कठोर जगत पर नहीं, ये पापी और कठोर जगत पर कोप उंडेले जाने की यह शुरुआत होगी यहाँ पर। ये ऐसा समय है प्यारो। और इसके लिए लिखा गया है कि ये तो पीड़ाओं का प्रारंभ ही होगा, ये पीड़ाओं का प्रारंभ ही होगा। बर्थ पैंग बोला है, मतलब एक ऐसा पेन है जो यूनिक पेन है, मतलब एक अलग सा दर्द है ये। और यहाँ से, ये मुहर से ये पेन तो बढ़ेगा, ये दर्द बढ़ेगा और ये दर्द की तीव्रता बढ़ती जाएगी। देखो, एक बड़ा भूडोल हुआ, सूर्य कंबल की नहीं काला, पूरा चंद्रमा लहू सा हो गया, आकाश के तरह पृथ्वी पर गिरे, आकाश ऐसा सरक गया जैसा पत्र के सरक जाता है। और हम देख पाते कि बहुत भारी मात्रा में ये सब बातें हो रही है। अब छठी मुहर जब खोल दी जाएगी, ये घटनाएँ पूरी होगी, उसके बाद में बारी आती है सातवीं मुहर। अब यहाँ पर एक बात है, सातवां अध्याय आप निकाल कर पढ़ सकते हो, मेरे साथ निकाल कर अपने सामने रखे सातवां अध्याय। इसके बाद मैंने पृथ्वी के चारों को, कोनों पर चार स्वर्गदूत खड़े देखे और लिखा है, सॉरी, ये सातवीं मुहर खोली जाए उससे पहले, आ, मुझे माफ कीजिए, यह प्रकाशित वाक्य में यह एक अंतराल का समय दिया गया है कि ज्यादातर छठी और सातवीं मुद्रा मुहर जब खोली जाती है तब ये सातवां अध्याय ये एक समय अंतराल का समय दिया गया। वैसे ही सातवीं तुरही फूकी जाएगी, छठी तुरही फूकी जाएगी और सातवीं तुरही, उसके बीच में भी ऐसे ही अध्याय का एक अंतराल दिया गया है। ऐसे ही कोप के प्यालों में भी ये समय का एक अंतराल वहां पर दिया गया है प्यारो। और वो यहाँ पर सातवां अध्याय, जैसे छठी और सातवीं मुहर जब खोली जाएगी उसके बीच का यह समय है, तो वो सातवां अध्याय उसमें क्या लिखा है कि इसके बाद मैंने पृथ्वी के चारों कोनों पर चार स्वर्गदूत खड़े देखे। आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं पृथ्वी का गोला है और उसके चारों तरफ चार स्वर्गदूत है और वे पृथ्वी की चारों हवाओं को थामे हुए थे। ये जो हवाओं को थामे रहना मतलब वो, वो न्याय शासन, उनके हाथ में ये न्याय शासन है। आ, आ, कौन सा न्याय शासन लागू करने का कि पृथ्वी और समुद्र को हानि करने का अधिकार है, पर यहाँ पर उनको रोका जा रहा है। क्यों? कि देखो थामे हुए थे, मतलब उन्होंने रोके रखा। क्यों रोका हुआ था, क्यों थामा हुआ था? क्योंकि यहाँ पर दूसरे आदमी ले, फिर मैंने एक और स्वर्गदूत को जीवते परमेश्वर की मोहर लिए हुए पूरब से ऊपर की ओर आते देखा। यहाँ पर आप दूसरे स्वर्गदूत को यहाँ पर ऊपर आते हुए देख पाते हो ये इमेज में, पृथ्वी के गोले के जस्ट राइट साइड पर वो स्वर्गदूत उनको बोल रहा है कि वेट, अभी राह देखो। क्यों? तो लिखा है कि तीसरी है, जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मुहर न लगा दे तब तक पृथ्वी और समुद्र और पेड़ों को हानि न पहुंचाना। नहीं, क्या लिखा है कि जब तक हम परमेश्वर के दासों के माथे पर मुहर न लगा दे तब तक पृथ्वी और समुद्र और पेड़ों को हानि न पहुंचाना। जिन पर मुहर दी गई मैंने उनकी गिनती सुनी, अर्थात इसराइल की संतानों के सब गोत्रों में से बारह गोत्र हैं, बारह गोत्रों में से बारह बारह हजार टोटल क्या होते हैं, एक लाख चौवालीस हजार। यहाँ लिखा है कि यहूदा के गोत्र में से बारह हजार पर मुहर दी गई, रूबेन के गोत्र में से, ऐसे अलग अलग जो गोत्र है बारह हजार उन नहीं बारह हजार बारह हजार मतलब वहां पर कितने हुए टोटल एक लाख चौवालीस हजार। तो प्यारो ये लोग यहूदी लोग हैं जो इस समय में विश्वास में आएंगे। और क्यों अब ये मोहर लगाना क्यों जरूरी था? कलीसिया और परमेश्वर के चुने हुए दास जो कलीसिया में थे, जो इवेंजलिस्ट थे, प्रचारक थे, बाइबल टीचर थे, वो सब लोग तो रैप्चर में चले गए होंगे, पर उस समय बहुत भारी अकाल वचनों का होगा, पर प्रभु उनके लोगों को उस समय भी तैयार करेगा। इसलिए मैं मैंने ये बात बोली, पवित्र आत्मा उठा लिया कैसे जाएगा? पवित्र आत्मा उनकी मदद करेगा, सामर्थ्य देगा, उनको आगे बढ़ाएगा। तो यहाँ पर ये कमियां पूरी करने की जरूरत है और इसीलिए यहूदी लोग को प्रभु ने उस समय चुना है और दूसरे अन्य जातीय लोग उनको भी प्रभु ने चुना है। ये परमेश्वर के दास उस समय काम कर रहे होंगे जो रैप्चर में नहीं, रैप्चर में तो दूसरे जो कलीसिया के दास है वो लोग उठा लिए गए, पर अब ये दूसरे हैं, दूसरे विश्वासी जो इस समय में विश्वास में आए हैं। और ये लोग यहाँ पर आप सीन स्लाइड में देख रहे हो कि उनके कपाल पर, उनके सिर पर यहाँ पर यह दूत सील लगा रहा है और यह सील दुष्टात्मा देख पाएंगे, उनको पता चलेगी। वो दुष्टात्मा जिनके बारे में प्रकाशित वाक्य नौवे अध्याय में लिखा गया है, वो वो जो दुष्टात्मा है वो तीड़ों के समान, तीड़ों जैसी दिखाई देगी, ऐसी दुष्टात्मा है। उसके बारे में अभी हम आगे सीखने वाले। पर यहाँ पर एक लाख चौवालीस हजार पर मोहर लगाई जाएगी। ऐसा बोला जाता है कि वो परमेश्वर के, परमेश्वर पिता का नाम होगा। और ये मोहर लगाने वाली बात, इसकी कॉपी एंटीक्राइस्ट खुद कर रहा है। उसने भी, आप देखो तो कल हमने सीखा था कि छह सौ छियासठ, छह सौ छियासठ का चिन्ह की छाप जिसके लिए लिखा गया कि वो उसका नाम है, नहीं उसकी संख्या, नाम के अंक की संख्या है, वो दाहिने हाथ या तो कपाल पर उनको लगवाएगा एंटीक्राइस्ट। ये वो समय में लगवाएगा साढ़े तीन साल के बाद में, जब आखिरी साढ़े तीन साल का समय शुरू होगा उस समय में वो लगवाएगा। पर यहाँ पर एक लाख चौवालीस हजार संतों पर यहाँ पर मोहर लगाई जाएगी, ये वो पीरियड होगा।
क्लेश काल का पीरियड में ये बात होने वाली है। दूसरे, दूसरी जो बात है, मतलब दो समूह यहाँ पर उद्धार पाएँगे, दो समूह परमेश्वर के साथ जुड़ जाएँगे, और एक होगा यहूदियों का समूह होगा और दूसरा होगा अन्य जातियों का समूह। इसमें दोनों का वर्णन किया गया, दो समूहों का उद्धार पाया हुआ वहाँ पर दिखाया गया है। और यहूदियों का भी विशाल समूह है और उद्धार पाए हुए अन्य जातियों का भी विशाल समूह है। आप यहाँ पर देखो, सातवें चैप्टर में ये दूसरा हिस्सा है। पहला था चुने हुए पर मोहर लगाना, और वो लोग यहूदी लोग थे, और दूसरा है उद्धार पाए हुए लोग, दूसरे जो इस समय में वो जाति जाति के लोग होंगे। इसके बारे में वर्णन आप सातवें अध्याय नौवीं दसवीं आयत में आप देख सकते हो कि ऐसी बड़ी भीड़ वहाँ पर देखी गई जिनके हाथों में खजूर की डालियाँ थी। प्यारो, यह समूह वो समूह नहीं है जो प्रकाशित वाक्य पाँचवें अध्याय में लिखा है। वो प्रकाशित वाक्य पाँचवें अध्याय में जो समूह बताया गया है वो नई वाचा के संत है। वो मतलब कलीसिया के बारे में लिखा है कि जिनके हाथों में वीणा और धूप थे, पर यहाँ पर वो क्लेश काल के संत हैं जिनके हाथों में क्या है, खजूर की डालियाँ हैं, जो विजय का प्रतीक बताती है। मतलब वो विजय पाए हुए लोग हैं, जय पाए हुए लोग हैं। हालेलुया, हालेलुया। और हमारे लिए ये समय, जब अभी तक ये समय नहीं हुआ है, रैप्चर नहीं हुआ है, हमें भी इस संसार की बातों पर जय पाने का समय है प्यारो। क्लेश में जय पाने का समय है हमारे लिए, दुखों में, संकटों में जय पाने का यह समय है, यह वर्तमान समय जिसमें हम जी रहे हैं प्यारो। तो प्यारो, अपने हिम्मत को बढ़ाइए और तय करें कि नहीं, मुझे किसी भी हाल में मेरी कमजोरियों पर, मेरे पापों पर, मेरे एक ऐसी बात जो मुझे पीछे खींच रही है उसके ऊपर मुझे जय पाना है, जो मुझे प्रभु के साथ के संबंध से दूर ले जा रही है, संसार की बातों से मुझे जय पाना है। तो ये सब बातें हैं प्यारों की हमें विजय पाना है। ये वो समय था। अब सातवीं मुहर के बारे में हम सीखते हैं। कल किसी ने प्रश्न पूछा था कि मुहर, सॉरी ये ट्रम्पेट कैसी होती है, तो यहाँ पर इसमें सीखेंगे। सातवीं मुहर को जब खोला गया, लिखा है आठवें अध्याय में सातवीं मुहर के बारे में वर्णन किया है। सातवीं मुहर खोली तो स्वर्ग में आधे घंटे तक सन्नाटा छा गया, और मैंने उन सातों स्वर्गदूतों को जो परमेश्वर के सामने खड़े रहते हैं देखा। कौन से है ये दूत? परमेश्वर के सामने खड़े रहते हैं। इसमें, इसमें जिब्राइल दूत, गैब्रियल दूत भी हो सकता है, क्योंकि उसके बारे में लिखा है कि वो परमेश्वर के सामने खड़ा रह सकता है। इन दूतों को देखा, उन्हें सात तुरहियाँ दी गई। देखो आठवें अध्याय में पहली दूसरी आयत में ये बात लिखी है कि सात तुरहियाँ सौंपी। कब? जब सातवीं मोहर खोली गई।
और मूल मूल घटना पर यहाँ पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं हम। स्वर्ग में आधे घंटे तक सन्नाटा। अब सन्नाटा, ये सन्नाटा कैसा है प्यार? स्वर्ग में वो भी आधे घंटे तक सन्नाटा। ये बड़े तूफान से पहले का सन्नाटा है। हाँ प्यारो, ये अभी तक तो हमने देखा एक बहुत भारी संकट है, पर इससे भी भारी, मतलब मैंने अभी अभी हमने सीखा नहीं कि यह दुख की तीव्रता बढ़ती जाएगी, दर्द की तीव्रता बढ़ती जाएगी। अब बड़े तूफान के पहले का सन्नाटा है। परमेश्वर का मानो यह बदला लेने का समय जैसे आ रहा है, आ गया है। अब सात तुरैया सातों स्वर्गदूतों को जब दी गई, वो समय से पहले के बाद हम देखें तो वन फोर्थ बस्ती का नाश हो चुका होगा, एक चौथाई बस्ती मृत्यु पा चुकी होगी। यह वो समय है, सातवीं मोहर जब खोली गई और सात मोहर, सात तुरैया सात स्वर्गदूतों को दी गई। सात तुरही व सात कटोरे की सारी विपत्तियां जिसके बारे में वर्णन प्रकाशित वाक्य में किया गया है, वो यह सातवीं मोहर में स्टोर किया गया है। हाँ प्यारो, ये सारी बातें ये सातवीं मोहर में स्टोर है। मिस्र के ऊपर आई हुई विपत्तियां वापिस दोहराई जाएगी इस समय में। ज्यादातर उसमें पांच विपत्तियां वो इस समय में दोहराई जाएगी प्यारो। क्यों? क्योंकि मिस्र में जब मूसा बचाने गया था अपनी प्रजा को, वहां पर जो विपत्तियां उंडेली गई उसके लिए आज ये संसार बोलता है ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। अरे भाई, पानी लाल हो सकता है भाई, लहू बन सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है? वो नहीं मानते थे। अरे भाई अंधकार ऐसे कैसे हो सकता है? हो सकता है, वो नहीं मानते थे। आकाश से ओले गिर सकते हैं, आग गिर सकती है, वो नहीं मानते। बहुत सारे लोग हवा में उड़ा रहे इन बातों, बहुत सारे साइंटिस्ट इन बातों को हवा में उड़ा रहे कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था। पर ये समय में ये जो घटना होगी उस ये पूरा संसार के ऊपर होने वाला, इससे पता चलेगा कि नहीं, वो समय जो हुआ था वो सच था कि मिस्र के समय में जब गुलामी में थे इजरायली लोग और उनको छुड़ाने के लिए जो विपत्तियां डाली गई, वहां पर भेजी गई, वो सच में हुई थी। और वो ही विपत्तियों में से, वो दस विपत्तियों में की पांच विपत्तियां यहाँ पर होने वाली है। महाक्लेश का भयानक न्याय यह सातवीं मोहर खुलते ही शुरू हो जाएगा प्यार। भयानक न्याय जिसकी भविष्यवाणी जोएल दो और तीस इकतीस में लिखी गई है। आप निकाल के पढ़ सकते हो जोएल दो तीस और इकतीस। देखो क्या लिखा है, मैं आकाश में और पृथ्वी पर चमत चमत्कार अर्थात लहू और आग और धुएं के खंभे दिखाऊंगा। यहोवा के उस बड़े और भयानक दिन के आने से पहले सूर्य अंधियारा हो, होगा और चंद्रमा रक्त सा हो जाएगा। हमने देखा कि अभी इससे पहले जो मुहर खोली गई उसमें यह घटना घटी थी।
तो प्यारो ये बात है प्यारो कि ये एक एक भविष्यवाणियां पूरी हो रही है, और उस समय भी ये भविष्यवाणी जो बोली थी योएल दो और तीस इकतीस में, वो इस समय में सातवीं मोहर खुलने के बाद पूरी होगी प्यारो। मसीह के बलिदान का जिन लोगों ने इनकार किया है आज तक, ये समय में भी कर रहे हैं, ऐसे लोग जब उस समय में होंगे उनके पापों के लिए वो न्याय का सामना करेंगे। उनके पापों का प्रायश्चित यीशु मसीह ने किया है, पूरे संसार के पापों का प्रायश्चित यीशु मसीह ने किया है, पर उस बलिदान को जिसने ग्रहण किया, स्वीकार किया, वो ही विश्वासी और वो ही कलीसिया के सदस्य। पर ये लोगों ने इनको सुसमाचार मिला, उन्होंने हँसी में निकाल दिया। आपको शायद पता हो तो कई बार आप सुसमाचार दे तो लोग अनसुना कर देते हैं, अरे ये सब कुछ नहीं होता है, किसने देखा है कि कल क्या होगा, जो आज है वही आज ही स्वर्ग है और आज ही नर्क है, यही संसार है, ऐसा बोलते लोग, हँसी में उड़ा देते सच्चाई को प्यारो। पर उन लोगों के लिए ये न्याय का समय होगा उनके ऊपर। पांचवी मुहर के समय शहीदों ने जो प्रार्थना की थी, नहीं अभी हमने पढ़ा सीखा कि वेदी के नीचे वो शहीदों ने ये प्रार्थना कर रहे हैं कि हमारे बदला कब लिया जाएगा। तो प्रभु ने बोला था कि नहीं, बहुत जल्द ये बदला लिया जाएगा, ये क्योंकि अभी थोड़ी संख्या बाकी है, नहीं, थोड़ी गिनती बाकी है अभी, और उसका जवाब ये समय में दिया जाएगा प्यारो कि जब ये ट्रम्पेट्स मतलब तुरहियां फूकी जाएगी, उस समय में ये घटनाएँ होगी। अब शुरुआत हम करते हैं पहली तुरही। तो यहाँ तक हमने क्या देखा, छह सात मोहरे है ना, सातों सात मोहरों के बारे में हमने सीख लिया है। आ, हो सके तो प्यारो मेरे आपसे गुजारिश है, इस अध्ययन को आप बार बार वापिस भी देखें, जहां भी आप रुक जाओ समझ में नहीं आता इसको देखें, क्योंकि सारा मटेरियल अब आपके सामने ऑनलाइन हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखने जा रहे हैं और वो है तुरही का फूंकना, पहली तुरही का फूंकना। प्रकाशित वाक्य आठ और छह सात में लिखा है, सातों स्वर्गदूत जिनके पास सात तुरहियां थी फूकने को तैयार हुए। पहले स्वर्गदूत ने तुरही फूकी और लहू से मिले हुए ओले और आग उत्पन्न हुई और पृथ्वी पर डाली गई और पृथ्वी की एक तिहाई जल गई। ये यारो अब आप, आप ये शब्द बार बार रिपीट होता हुआ देखोगे, एक तिहाई, एक तिहाई, एक तिहाई, और ये एक तिहाई कब हंड्रेड परसेंट में तब्दील हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। ये कटोरे के समय जब आएँगे, कटोरे का समय उंडेला जाने का समय, सात कटोरे उंडेला जाने का समय, उसमें यह एक तिहाई बढ़ जाएगी प्यारो। तब तक आपको एक तिहाई शब्द दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि पृथ्वी पर जब ये डाला गया, क्या कि लहू से मिले हुए ओले, आप यहाँ पर देख पा रहे हो प्यारो स्लाइड में, वो उन फोटोग्राफ्स को बहुत बड़े मेहनत से वहां पर डाउनलोड किया गया है और आप देख रहे हो प्यारो कि क्या होगा।
सात तुरैयां फूकी जाएगी। सात तुरैयां फूकने में जब पहली तुरई फूकी जाएगी तब ये होगा कि लहू से मिले हुए लहू से मिले हुए ओले और आग उत्पन्न हुई और पृथ्वी पर ये डाली गई और पृथ्वी की एक तिहाई जल गई। आप सोचे प्यारो, पृथ्वी का तापमान ये समय में बहुत भारी मात्रा में बढ़ जाएगा प्यारो। आ, ऐसा एक स्टडी कहता है कि अर्थ कोर मतलब उसका जो पृथ्वी का केंद्र वाला हिस्सा है आ, पिछले 20 साल में नहीं 20 साल में उसका तापमान नापा गया है तो एक हजार गुना वो ता, तापमान बढ़ गया है। आप सोचो, और यह वो समय होगा कि वो तापमान बहुत भारी मात्रा में बढ़ जाएगा। पृथ्वी के अंदर का सबसे निचला हिस्सा है वो हिस्सा जहां पर आग है, और वहां पर उसके बढ़ जाने से ये बात होगी और उसकी वजह से पृथ्वी का तापमान भी बढ़ जाएगा। और क्या होगा प्यारो, पृथ्वी की एक तिहाई जल गई, मतलब जहां जहां देखो बिना कोई कारण के आग लग जाएगी। हाँ, आपको लगे कि नहीं शॉर्ट सर्किट नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, और आग कहां से लग गई? क्योंकि वो ऐसा समय हो गया प्यारो कि उस समय में जगह जगह पर आग भी लग सकती है। और लिखा है कि बहुत सारे जंगल भी जलेंगे प्यारो। अभी हमने कुछ ही समय पहले ऑस्ट्रेलिया में नहीं कितने सारे जंगल, बाप रे कितना सारा जंगल का हिस्सा जल गया। और उसके बाद में अमेज़न का वो पार्ट हमने जंगल में आग लगी हुई समाचार सुने। प्यारो, बुझाने का प्रयास किया जा रहा है, नहीं बुझ रहे, पर क्लेश काल में इससे भी ज्यादा जंगलों में आग लगेगी। आप सोचो प्यारो कैसा भारी समय होगा। पेड़ों की एक तिहाई जल गई, पेड़ों की एक तिहाई मतलब कितना होता है एक तिहाई? तैतीस प्रतिशत, तैतीस प्रतिशत जितने भी है उसके तैतीस प्रतिशत जल गए प्यारो। ये वो समय होगा। सब हरी घास भी, सब हरी घास का नामो निशान नहीं रहेगा ये समय में प्यारो। आपको दिखने नहीं मिलेगा कि हरी ग्रीन ग्रास कहाँ गई, है भी नहीं। ग्यारह बार यहाँ पर आप देख पाओगे आने वाले समय के वन थर्ड, एक तिहाई, एक तिहाई आपको ग्यारह बार, एक से छह जो ट्रम्पेट फूकी जाएगी, जो तुरियां फूकी जाएगी, उसमें ग्यारह बार ये बात आती है, एक तिहाई। दूसरी तुरही, दूसरी तुरही आठवें अध्याय और आठवीं नौवीं आयत में इसके बारे में वर्णन किया है। दूसरे स्वर्गदूत ने तुरही फूकी तो मानो आग सा जलता हुआ एक बड़ा समुद्र में, बड़ा पहाड़ समुद्र में डाला गया और समुद्र का एक तिहाई लहू हो गया।
कैन यू इमेजिन? आप सोच सकते हो? समुद्र को देखा है कभी आपने? वो समुद्र का एक तिहाई, मतलब जितना समुद्र उसका एक तिहाई हिस्सा लहू हो जाएगा। और उसकी वजह से क्या होगा? एक तिहाई सृजी हुई वस्तुएँ जो सजीव थी मर गई। मतलब पानी की जो मछलियाँ होगी, पानी के जो जीव होंगे, एक तिहाई वो नष्ट हो गए। प्यारो, आप सोचो ये कैसा समय है, ये कैसा न्याय का समय है। परमेश्वर की जलजलाहट देखिए प्यारो, कृपा का समय में हम जी रहे, पर उसका यूँ ही हमें नहीं, उसका व्यर्थ नहीं बिता देना है। लॉकडाउन को आप जो भी समझो आपके हाथ में है, आप जो भी समझो, पर इसको ये अनुग्रह का समय है जिसमें आपको प्रभु के साथ की चाल को आपको व्यवस्थित करना है। अपने आप को नम्र कीजिए, अपने आप को बड़ा मत कीजिए कभी भी कहीं भी। प्रभु हृदय को देखता है और परमेश्वर नहीं, जो नम्र किया जाए, जो अपने आप को छोटा करे उसको बड़ा किया जाएगा। आज लोग अपने आप को बड़ा करने के लिए ये करते हैं, वो करते हैं, ये दिखाते हैं, वो दिखाते हैं, पर ये वो समय नहीं, ये कृपा का समय है प्यारो। जब हम ये, ये सीख रहे हैं, हमें पता चलता है कि ये कैसा न्याय का समय है, ये कितना भारी न्याय का समय है पृथ्वी पर। महाक्लेश काल का समय बहुत भारी न्याय का समय। लिखा है एक तिहाई जहाज नाश हो गए। एक तिहाई जहाज, आप देखो आज कितने सारे कंटेनरों से भरे हुए जहाज यहाँ वहाँ इधर उधर ट्रांसपोर्टेशन चल रहा है। लिखा है उसमें से एक तिहाई जहाज जल जाएँगे। भारी मात्रा में आर्थिक नुकसान बड़ी कंपनियों को होगा प्यारो। वर्ल्ड वाइड बहुत भारी मात्रा में बड़ी बड़ी कंपनियाँ डूब जाएगी इस समय, कोई बिजनेस रहेगा नहीं उनका, बहुत भारी खोट उनको उनके धंधे में देखने मिलेगी। तो ये समय है प्यारों की जिसमें कोई नहीं बचने वाला है, कोई भी बाकी नहीं रहने वाला है प्यारों। पृथ्वी में रहने वाले हर एक व्यक्ति ये संकट से होकर गुजरेगा। लिखा है आग सा जलता हुआ एक बड़ा पहाड़ समुद्र में डाला गया। मतलब ये वो समय होगा कि अब आप देख, आज देखते नहीं कि कुछ ना कुछ एस्ट्रॉइड पृथ्वी के पास से गुजर जाते हैं, पर अभी तक तो पास से गुजर जा रहे हैं क्योंकि ये अनुग्रह का समय है, पर उस समय में वो पास से नहीं गुजरेंगे, वो सीधे ही गिरेंगे। और यहाँ पर ये बात लिखी है कि बड़ा पहाड़ समुद्र में डाला गया। अब प्यारो, कोई पहाड़ जैसी, बड़ा पहाड़ जैसी बात समुद्र में जाती है तो क्या होता है? बहुत भारी सुनामी। मतलब इस समय में जब दूसरी तुरही फूकी जाएगी, बहुत बड़ी सुनामी भी, मतलब मेगा सुनामी हो सकती है, जो कभी भी देखी ना हो, ऐसी बड़ी मेगा सुनामी हो सकती है प्यारो। ये दूसरी तुरही जब फूकी जाएगी उस समय की ये बात है।
तीसरी तुरही, थर्ड ट्रम्पेट के बारे में हम देखेंगे। मैं पाँच दस मिनट और लेकर इसको पूरा करूँगा। थर्ड ट्रम्पेट, प्रकाशित वाक्य मेरे साथ निकाला, आठवां अध्याय दस से ग्यारह है, इसमें क्या लिखा है? तीसरे स्वर्गदूत ने तुरही फूकी और एक बड़ा तारा जो मशाल की नाई जलता है, जलता था, स्वर्ग से टूटा और नदियों की एक तिहाई पर और पानी के सोतों पर आ पड़ा और उस तारे का नाम नागदौना कहलाता है और एक तिहाई पानी नागदौना का सा कड़वा हो गया और बहुत तेरे मनुष्य उस पानी के कड़वे हो जाने से मर गए। अब ये ये जब तीसरी तुरही फूकी जाएगी स्वर्गदूत के द्वारा, तीसरे स्वर्गदूत के द्वारा, तब ये ये घटनाएँ इस पृथ्वी पर होगी। मशाल की नाई जलता बड़ा तारा स्वर्ग। अब आपको पता है मशाल की नाई जलता हुआ तारा यहाँ पर स्लाइड में आपको दिखाई दे रहा है। ग्लोबल और historically and reoccurring cataclysm of planet X, मतलब ये जो नासा के जो साइंटिस्ट है जितने, उनके हबल टेलीस्कोप से उनको डीप स्पेस में जब उन वो लोग उनसे व्यू लेने का प्रयास किया तो उनको बहुत सारे ग्रह ध्यान में आए हैं और उसमें एक ग्रह है planet X, Nibiru, Nemesis, Herculbus and biblically called, उसको बोल सकते हैं वॉर्मवुड। एक तारे को ये नाम दिया गया है वॉर्मवुड, और इंग्लिश में ये नागदोना जो लिखा है ना, इंग्लिश में उसका नाम है वॉर्मवुड। प्यारो, यह गिरेगा, हो सकता है ये धूमकेतु भी हो या और कोई तारा हो, पर जिसके बारे में लिखा है बड़ा तारा जो मशाल की नहीं जलता था, मतलब वो धूमकेतु भी हो सकता है। मतलब ये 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 बात होगी कि वो गिर जाएगा और गिर कर कहाँ जाएगा? जितने भी जल सोते हैं, नदियाँ, पानी के सोते, झरने, इनके ऊपर गिरेगा। और क्या होगा? बड़ा ग्रह है, गिरेगा मतलब क्या होगा? पृथ्वी के वातावरण में प्रवेशते ही ये टूट जाएगा, बिखर जाएगा और ऐसी ऐसी जितने भी जल स्रोत है उनके ऊपर जाकर, नदियाँ हैं, तालाब है, सोते हैं, जो झरने हैं, उनमें जाकर जाकर ये गिरेगा। अब क्या होगा प्यारो? ये जो ड्रिंकिंग वाटर क्राइसिस उस समय में बढ़ जाएगी, पानी जहरीला हो जाएगा और इसकी वजह से बहुत सारे लोगों की मौत हो जाएगी। ये जो नागदोना जो शब्द है वॉर्मवुड, यह बाइबल के समय की एक जानी मानी कड़वी जड़ी बूटी है।
और ये सिर्फ पानी के लिए कड़वा स्वाद की बात नहीं होगी, कड़वा हो जाएगा, कड़वा हो जाएगा, पर, पर ये जहरीला भी बना देगी, नहीं? तो ये बात है प्यारो कि जब ये तीसरी तुरही फूकी जाएगी तो जो ग्रह गिरेगा उसकी असर से पानी और पानी के सोते इस पर असर होगी। अब आप देखो ज्यादातर नदियां और झरने, बहते झरने, ये किस काम आते हैं? पीने के पानी के काम में आते हैं और खेतीबाड़ी के काम में आते हैं। मतलब उसका असर कहाँ कहाँ होगा, समझ में आ रहा है ना? उसका असर कहाँ कहाँ, जो जो पिएंगे वो तो मर ही जाएंगे, पर उन पर जहर की असर तो होगी, जात जात की बीमारियां होगी, बच जाएंगे तो। पर दूसरी बात ये होगी कि जो, जो फसल के लिए पानी डालेंगे उसमें भी फसलें भी शायद जहरीली हो जाएगी। आप सोचो, थोड़ी देर शांति से आज रात को बैठकर सोचना कि मुझे इस समय में जाना है कि नहीं जाना है। देखो इस समय में जाना है तो कुछ मत करो, ऐसे ही रहो और चले जाओगे आप अपने आप। नहीं, प्रभु के लिए कुछ मत करो, विश्वासी जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ मत करो, मन में जो आए अपनी मर्जी से जीते रहो, पाप जो अच्छा लगता है वो करते रहो, जो अच्छा दिखना मिलता है वो देखते रहो, अपने आप पहुंच जाओगे ये क्लेश काल के समय। पर सच में प्यारो, मैं आपको शायद बुरा लगेगा, पर अगर आप सच में प्रभु के लिए जी रहे हो तो आप निश्चिंत रहें। प्रभु के लिए कीमत चुका कर आगे बढ़ रहे हो तो आप निश्चिंत रहे। प्रभु आपको रैप्चर में उठाएगा, ये क्लेश काल में आपको नहीं शामिल हो करेगा प्रभु। पर प्यारो, जो लोग क्लेश काल में रह जाएंगे उनकी हालत बहुत खराब होने वाली है। चौथी तुरही के बारे में हम सीखेंगे। चौथे स्वर्गदूत ने तुरही फूंकी और सूर्य की एक तिहाई और चांद की एक तिहाई और तारों की एक तिहाई। अब देखो, सूर्य, चांद और तारों की एक तिहाई पर आपत्ति आई, यहां तक कि उनका एक तिहाई अंग अंधेरा हो गया। अब प्यारो, कितना भारी अवकाशीय ब्रह्मांड में आएगा प्यारो कि ये चांद तारे जो पृथ्वी पर उजाला देते हैं दिन में और रात में, वो उनके ऊपर आपत्ति आएगी, उनका एक तिहाई हिस्सा अंधेरा हो जाएगा। मतलब बहुत भारी बदलाव ऑर्बिट में आने वाला है। जो ग्रह ऑर्बिट में कक्षा में घूमते हैं उनका मार्ग बदल जाएगा इस समय में। और लिखा है कि आ, उजाला न रहा, सूर्य और चांद का एक तिहाई अंग अंधेरा हो जाएगा, तारों का एक तिहाई अंग अंधेरा हो जाएगा, दिन और रात की एक तिहाई में उजाला न रहा। अब इसका मतलब क्या है? 24 घंटे बराबर। आज के हम समय देखें तो सुबह साढ़े पांच से शाम के सात, साढ़े सात तक उजाला रहता है, है ना।
तो कितना समय रहा ये? चौदह घंटे। चौदह घंटे का एक तिहाई कितना होता है? चार से साढ़े चार घंटा होता है। मतलब ये चार से साढ़े चार घंटा दिन के समय में अंधेरा रहेगा उस समय। आप सोचो। और चाँद का जो समय है उसमें भी यही बात घटेगी। आकाश के बीच में इस समय में एक दूसरी बात घटी कि एक उकाब को उड़ते और ऊँचे शब्द कहते भी सुना गया। और वो उकाब क्या बोला कि उन तीन स्वर्गदूतों की तुरही के शब्दों के कारण जिनका फूकना अभी बाकी है, पृथ्वी के रहने वालों पर हाय हाय हाय। अब प्यारो, यहाँ पर बहुत भारी बदलाव यहाँ पर शिफ्ट आ रहा है न्याय में और जो बड़ी घटनाएँ घटने वाली उसमें। यहाँ तक हम देखते हैं चारों तुरैयों के न्याय बाह्य जगत तक सीमित थे, मतलब आउटर वर्ल्ड में, भौतिक क्षेत्र में थे यह न्याय शासन। पर बाकी की तीन तुरैयां जब फूकी जाएगी तो यह न्याय जो होगा वो सीधे मनुष्यों के ऊपर लागू होने वाला, मतलब इंसानी शरीर पर यह लागू होने वाला है। अब बाकी की जो तीन तुरैयां फूकी जाएगी, आप सोचो प्यारो, एक छोटा बुखार आते ही तिलमिला उठते हैं, तो ये तो मनुष्यों पर जो भारी मात्रा में लागू होगा, ये संसार के लोग कैसे सहेंगे। पांचवी तुरही, यहाँ पर बाकी की जो पांचवी, छठी और सातवीं तुरही की बात लिखी गई है, ये तीन बड़ी विपत्ति इंसान के शरीर पर आएगी, इंसान के ऊपर आएगी सीधी। बाह्य जगत में तो जो हो रहा है वो हो रहा है, पर अब ये तीन तुरही जो फूकी जाएगी, पांचवी, छठी और सातवीं, ये तीन विपत्ति लेकर आएगी। और इसीलिए वो उकाब के पक्षी ने हाय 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 बोला कि अब जितने भी लोग पृथ्वी पर रह रहे उनको हाय हाय हाय, अफसोस अफसोस अफसोस। मतलब ये तीन बड़ी विपत्ति अब इंसानों के ऊपर आ रही है। पृथ्वी पर तो ये बात हुआ है, समुद्र पानी पर भी बहुत कुछ हुआ है, बाह्य संसार में भी हुआ है, बहुत वातावरण में भारी न्याय जाहिर हुआ है, पर अब सीधा इंसान पर अब लागू होगा ये। एक तारा आप पढ़े इसमें, प्रकाशित वाक्य मेरे साथ निकाले, नौवां अध्याय, क्या लिखा है? जब पांचवें स्वर्गदूत ने तुरही फूकी तो मैंने स्वर्ग से पृथ्वी पर एक तारा गिरता हुआ देखा और उसे अथाह कुंड की कुंजी दी गई। उसने अथाह कुंड को खोला और कुंड में से बड़ी भट्टी का सा धुआँ उठा और कुंड के धुएँ से सूर्य और वायु अंधकारमय हो गए। अब देखो प्यारो, यहाँ पर बहुत भयानकता, न्याय की भयानकता दिखाई है। आप देखो यहाँ जो तारा स्वर्गदूत है, जिसके बारे में लिखा है कि एक तारा गिरता हुआ देखा और उसे अथाह कुंड की कुंजी दी गई। अब ये जो तारा है वो एक स्वर्गदूत की बात है, पर वो, वो स्वर्गदूत की बात नहीं है जो परमेश्वर की भक्ति, आराधना और प्रभु की महिमा करते हैं। यह पतित स्वर्गदूत है।
और क्या हुआ वहां पर? जब अथाह कुंड की कुंजी उसको दी गई, वो अथाह कुंड में गया, जिसको बोलते हैं बॉटमलेस पिट। यह बॉटमलेस पिट शैतान और उसके लिए तैयार, उनके दूतों के लिए तैयार किया गया है, जो हजार साल तक जिसमें इन, इनको, इसको बांध कर रखा जाएगा वहां पर। ये वो बॉटमलेस पिट है। और यहाँ पर इसके बारे में बहुत कुछ हम देख सकते हैं। अधोलोक के सात अलग-अलग हिस्से हैं, उसमें से यह सातवां हिस्सा है अथाह कुंड। टार्टरस है, शेओल है, हाडेस है, और ये सब अलग-अलग नाम है उसके। पर पैराडाइज है, ये सब अलग-अलग नाम है। सात अलग-अलग विभाग है, उसमें ये अथाह कुंड है। ये स्वर्गदूत, ये पतित स्वर्गदूत यहाँ पर जाता है और उसको इसकी कुंजी दी गई, उसको ये कुंजी दी गई और वो वहां से कुंजी, क्यों भाई कुंजी दी गई, और वो खोलता है। क्या हुआ यहाँ पर? धुएं, एक बड़ा धुआं उठा और धुएं में से पृथ्वी पर टिड्डियां निकली। टिड्डियों के आकार लड़ाई के लिए, अब आप देखना यहाँ पर क्या धुएं में से क्या हुआ, पृथ्वी पर टिड्डियां निकली। टिड्डियां कल पूछ, कोई पूछ रहा था कि ट्रम्पेट कैसी होती है, नहीं तो फिर ट्रम्पेट यहाँ पर दिखाई गई है, आप ऊपर देख सकते हो व्हाइट पिक्चर में। उसके बराबर नीचे टिड्डियां कैसी होती है, कोई पूछे नहीं इसलिए ये स्लाइड मैंने अंदर शामिल की। टिड्डियां, तीड़ जिसको बोलते हैं गुजराती में, ये ऐसे हैं। आज ही न्यूज में हमने देखा कि पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में टिड्डियों का आक्रमण हुआ है। मतलब बड़े-बड़े पक्के खेत वो मिनटों में यूं चट कर जाते हैं, बड़ी भारी मात्रा में मिनटों में चट कर जाते ये तीड़ जब इनका हमला होता है तो। अब यहाँ पर ये बात हुई, अथाह कुंड में से टिड्डियों के आकार के, मतलब टिड्डियां निकली यहाँ पर। और ये टिड्डियां कैसी थी, कोई सामान्य यहाँ पर दिखाई है वैसी टिड्डियां नहीं थी। वो टिड्डियों का आकार यहाँ पर लिखा है, लड़ाई के लिए तैयार किए हुए घोड़ों के से, मतलब घोड़ों के जैसी थी ये। और उनके सिरों पर मानो सोने के मुकुट थे। अब घोड़ों के सी थी और उनके सिर पर सोने के मुकुट थे, और उसके मुंह, उनका फेस मनुष्य के जैसा, इंसानी फेस था उनका। और उनके बाल स्त्रियों के से थे, मतलब बड़े बड़े बाल, और दांत सिंहों के से थे। आप सिंह, सिंह के दांत आपने देखे नहीं, कोई ऐसा मुंह फाड़ा हुआ सिंह का पिक्चर आप कहीं भी देख सकते हो नेट पर, ऐसा था। उनके दांत सिंहों के से थे और वे लोहे की सी झीलम, झीलम मतलब बख्तर पहने हुए थे, और उनके पंखों का शब्द ऐसा था। अब ये सब था और टिड्डी उनकी पंखे भी थे, और जब वो पंख फड़फड़ाती थी तो उनका शब्द ऐसा, उनकी आवाज ऐसी आती थी जैसे रथों और बहुत से घोड़ों जो लड़ाई में दौड़ते हैं, ऐसी आवाज जब ये टिड्डियां बाहर आई तब आती थी।
सोचो प्यारो, ये कैसा क्लेश काल है। और आगे लिखा है, उनकी पूंछ बिच्छुओं की सी थी, मतलब उनकी पूंछ बिच्छुओं की पूंछ के जैसी थी, और उनमें डंक थे, और उन्हें पाँच महीने तक मनुष्य को दुख पहुँचाने की जो सामर्थ्य थी वह उनकी पूंछों में थी, और पाँच महीने तक उनको यह अधिकार दिया गया कि इनको, आ, उन, उनको यह दी जाए। दिख रहा है आपको, ये ऐसे होंगे। ये एक काल्पनिक चित्रण किया गया है यहाँ पर कि उनका फेस मनुष्य के जैसा, बाल स्त्रियों के जैसे, छाती पर एक नहीं ऐसा एक बख्तर जैसा, और दांत लायन के जैसे, सिंह के जैसे, और पूरा बॉडी घोड़े के जैसा, और उनकी पूंछ बिच्छू के समान। ये दुष्ट आत्मा है। दूसरा एक चित्र, उसका पिक्चर आप देख सकते हो। इनको यहाँ पर क्या लिखा है आगे, अथाक उनका दूत उन पर राजा था, उसका नाम इब्रानी में अबद्दोन और यूनानी में अपुलियन है। और उनको इन टिड्डियों को और इनको अधिकार ये दिया गया, ये, ये इसके ऊपर सवार होंगे लोग, और इनको क्या अधिकार दिया गया कि उन मनुष्यों को हानि पहुंचो। किन मनुष्यों को? तो यहाँ लिखा है जिनके माथे पर परमेश्वर की मोहर नहीं है। अभी हमने थोड़े ही समय पहले देखा था नहीं कि वो जब सील खोली गई, मोहर खोली गई, तो क्या हुआ था कि एक लाख चौवालीस हजार उन लोगों को और उन चुने हुए लोगों पर, उनके सिरों पर मुहर लगाई गई। एक स्वर्गदूत ने आकर उनको रोका और ये बात हुई थी। तो ये इन लोगों, ये लोग बच जाएँगे यहाँ पर, ये प्रभु के लोग उस समय में क्लेश काल के संत यहाँ पर बच जाएँगे, उनको नहीं। पर क्या लिखा है, केवल उन मनुष्यों जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है। मतलब ये दुष्ट आत्माओं को पता चलेगा कि कौन, किसके सिर पर शैतान की मुहर है और किसके सिर पर परमेश्वर की मुहर है। ये उस दुष्ट आत्माओं को दिखाई देगा प्यारो। लिखा है कि उन्हें मार डालने का तो नहीं, पर पाँच महीने तक इन लोगों को पीड़ा देने का अधिकार दिया गया, और उनकी पीड़ा ऐसी थी जैसे बिच्छू के डंक मारने से मनुष्य को होती है। इंसान को बिच्छू का डंक लगता है तो कैसी पीड़ा होती है, वो वैसी पीड़ा इनको होगी। और लिखा है कि उन दिनों में मनुष्य मृत्यु को ढूंढेंगे और न पाएँगे। वो सोचेंगे कि हम मर जाए तो अच्छा है, पर उनको मौत न मिलेगी प्यारो। और मरने की लालसा करेंगे पर मृत्यु उनसे भागेगी। छठी तुरही, आखिरी तुरही ये देखकर हम पूरा करेंगे अभी। प्यारो आप सोचे ये, ये कैसा भयानक समय है।
छठी तुरई का फूंका जो ये छठी तुरई प्रकाशित वाक्य नौवे अध्याय से तेरहवीं, नौवे अध्याय के तेरहवीं आयत से ग्यारहवें अध्याय की तेरहवीं आयत तक यहाँ पर जो घटना है, ये छठी तुरई फूके जाने से ये घटनाएँ, ये विपत्तियाँ हुई है, उसका वर्णन है। ये दूसरी भारी हाई होने वाली विपत्ति है, अफसोसदायक विपत्ति है दूसरी इंसानों के लिए। क्या लिखा है यहाँ पर? छठवें स्वर्गदूत ने तुरई फूकी तो जो सोने की वेदी परमेश्वर के सामने है उसके सींगों में से मैंने ऐसा शब्द सुना, उन चार स्वर्गदूतों को जो बड़ी नदी फरात के पास बंधे हुए हैं खोल दे। अब ये जो चार स्वर्गदूत है जो बंधे हुए हैं, देखो एक चीज है, स्वर्गदूत जो परमेश्वर के चुने हुए जो स्वर्गदूत है, जो पवित्र स्वर्गदूत है, वो बंधे नहीं रह सकते उन, और उनको प्रभु ने कभी बांधा भी नहीं। पर ये बंधे हुए दूत कौन है फिर? तो ये पतित स्वर्गदूत है। अथाह कुंड में बंधे हुए 20 करोड़ दुष्ट घोड़सवार के अगवे, दुष्ट आत्मिक सेना चारों दिशाओं में जाकर ये जाएँगे और वन थर्ड, एक तिहाई मानव बस्ती को खत्म कर डालेंगे। एक तिहाई, तैतीस प्रतिशत, एक तिहाई मानव बस्ती को ये मार डालेगी। ये ये दूसरे घुड़सवार होंगे जो यहाँ पर 20 करोड़, जिनकी संख्या 20 करोड़ लिखी गई है। और लिखा है कि जिनकी झील में आग और धूम्रकांत, झील में आग और धूम्रकांत और गंधक की सी थी, और उन घोड़ों के सिर सिंहों के सिरों के से थे, और उनके मुँह से आग और धुआँ और गंधक निकलती थी। उनके मुँह से आग, धुआँ और गंधक निकलती थी। उन घोड़ों की सामर्थ उनके मुँह और उनकी पूंछों में थी, इसलिए कि उनकी पूंछें सांपों की सी थी। जो पांचवी तुरई में जो दुष्टात्माएँ निकली थी, उसी प्रकार के ये लोग होंगे, पर इनकी पूंछें सांपों की सी थी। वो जो पहले थे उनकी पूंछें वो टिड्डियाँ थी, और उनकी पूंछें कैसी थी? बिच्छुओं की जैसी। पर यहाँ पर क्या है? घोड़सवार है, और ये क्या है इनके आ, उनकी पूंछें सांप की सी थी, और इन्हीं से वे पीड़ा पहुंचाते थे, देख सकते हो आप। और इनके ऊपर घोड़सवार थे वो चार स्वर्गदूत। ये चार आ, लोगों की बात है, चार अलग अलग पतित स्वर्गदूत, ये चार दुष्ट घोड़सवार, जो चार दुष्टात्मा है उनके साथ मिलकर ये बात करेंगे कि 20 करोड़, सॉरी यहाँ पर मेरे लिखने में शायद गलती हुई, सॉरी, हाँ, जो 20 करोड़ घुड़सवार है उसके ये चार स्वर्ग पतित स्वर्गदूत है, ये इनके अगवे होंगे। और बाकी मनुष्य ने जो, ये बहुत बड़े दुख की बात है प्यारा, कि ये सब घटना घटी, तैतीस प्रतिशत हिस्सा, वन थर्ड मानव बस्ती इन लोगों से मर गई।
इनके मारे जाने से, मतलब इनके मुंह से जो आग और धुआं और गंधक निकलती थी, इनसे और जो पीड़ा पहुंचाते, इससे 33% लोग मर गए। ये सब लोग देख रहे हैं, ये इनके क्लेश काल के समय में जो लोग होंगे वो सब लोग देख रहे हैं यहाँ पर, फिर भी वो अपने हाथों पश्चाताप नहीं कर रहे। लिखा है बाकी मनुष्यों ने जो उन मरियों से न मरे थे, अपने हाथों के कामों से मन न फिराया कि दुष्टात्माओं की सोने और चांदी और पीतल और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा न करे। ये मन नहीं फिरा, ये उन्होंने चालू ही रखा, एक नहीं तो दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा। लिखा है और जो खून और टोना और व्यभिचार और चोरियां उन्होंने की थी उनसे मन न फिराया। ये करते रहे, वो उनके उसमें ही मगन रहे। उनका हृदय इतना कठोर हो गया था प्यारो कि इतना भारी दंड मिला है, फिर भी वे दंड देख कर भी वो मन नहीं फिरा रहे प्यारो। एक बात इसमें सीखने की है कि दंड कभी मनुष्य के हृदय को नहीं बदलता प्यारो, पर परमेश्वर का प्रेम और अनुग्रह का सुसमाचार बदलता है। आप जितने भी दंड दे दो किसी को, वो नहीं बदलेगा प्यारो। वो आपको दिखाने के लिए बदलेगा, पर उसका हृदय तो परमेश्वर के प्रेम से ही बदल सकता है। तो यहाँ तक ये बात हम आज तक सीमित रखते हैं। बाकी की सातवीं तुरही और सात कटोरे और जो दो भविष्य वक्ताओं की सेवा सेवकाई है उसके बारे में हम नेक्स्ट आने वाले समय में, शायद शुक्रवार के समय में हम देखेंगे, पर यहाँ तक हम सीमित रखते हैं। कल एक बहन ने पूछा था, मैं उसका जवाब भी देना चाहता हूँ। इसका जवाब नौवे अध्याय में है, सॉरी दसवें अध्याय की छोटी पुस्तक। ये छोटी पुस्तक कल भी बताया था, पर ये छोटी पुस्तक वो ही है जिसके जिसके हाथ में यहाँ पर है बड़ा स्वर्गदूत लिखा है, शक्तिशाली स्वर्गदूत। और ये शक्तिशाली स्वर्गदूत और कोई नहीं, यीशु मसीह है। स्वर्गदूत भले शब्द लिखा है, पर यहाँ पर जो शब्द और वर्णन किया गया है वो यीशु मसीह के बारे में है। और मैं यहाँ पर लिखा है कि खुली हुई किताब है यहाँ पर, इसका मतलब मुहरे, सातों मुहरों को खोला जा चुका है, तब वो किताब पूरी खुल गई। और तुरहिया और कटोरे का पूरा न्याय इसमें वर्णन किया गया है। और इसीलिए यह छोटी पुस्तक और कुछ नहीं, वो ही किताब है जिसके ऊपर मुहरें लगी थी और जिसको प्रभु यीशु मसीह ने खोला था। आइए तो हम प्रार्थना करते हैं इस समय में और।
नहीं, इन सारी घटनाओं को सुनते हुए, समझते हुए अपने संबंध को प्रभु के साथ फिर से नया और ताजा करने का अनुग्रह मांगते हैं। अगर आप विश्वासी जीवन में कहीं भी पीछे हट पाए हो, कहीं भी आपने कॉम्प्रोमाइज किया है, संसार के साथ समाधान किया है, आपने पाप के साथ समाधान किया है, हो जाएगा, चल जाएगा, मेरी कमजोरियाँ हैं, ये तो मैं ऐसा ही हूँ, मेरा स्वभाव ऐसा ही है, ऐसा कहकर आपने बहाना निकाल कर शायद चला लिया हो, पर प्यारो पवित्र आत्मा का फल साफ है प्यारो, प्रेम, आनंद और सहनशीलता प्रभु, प्रभु का स्वभाव है प्यारो। आइए हम अपने स्वभाव से ना जिए, पर परमेश्वर के दिए हुए पवित्र स्वभाव से, उन पवित्र आत्मा के फल के स्वभाव से हम जिए प्यारो, और उसके, उसकी सहायता ले, उस आत्मा की सहायता ले जो सहायक है हमारा, जिसकी मदद मांगे, जो हमें, अ, ऐसे समय में विजय देने के लिए हमारी मदद कर सकता है। आइए प्रार्थना करते, पिता हम धन्यवाद करते हैं आज के इस समय, इस अवसर में आपने हमें सिखाया कि प्रभु क्लेश काल का समय कितना भारी समय है, कितना भयानक समय है, जिसमें बहुत भारी विपत्तियाँ लोगों पर आ सकती है। प्रभु हम प्रार्थना करते परमेश्वर, प्रभु, प्रभु हम नहीं चाहते कि हमारे दोस्त, प्रभु हमारे विश्वासी या तो हमारे स्नेहीजन, हमारे परिवारजन, हमारे कोई भी सदस्य, हमारे मित्र, हमारे मित्रगण, हम जिनको पहचानते, जिनको प्यार करते, जिनको, जिनको, जिनके लिए हमारे मनों में भावना है, हम नहीं चाहते प्रभु इनमें से कोई भी हमारे आस पड़ोस के लोग, पड़ोसी या कोई भी यह समय को देखे प्रभु, हम नहीं चाहते हैं। और इसीलिए आज हम प्रार्थना करते परमेश्वर, हमें इन लोगों के लिए तो नमूना बना, हमारे परिवारजनों के लिए तो नमूना बना प्रभु, हमारे पास पड़ोसियों के लिए तो नमूना बना प्रभु, इस संसार के लिए तो हमें नमूना बना, ताकि ये संसार के लोग हमें देखकर प्रभु यीशु तेरी पहचान, तेरा चेहरा देखे परमेश्वर, तुझको अपनाए परमेश्वर, तेरे पीछे चलने का फैसला करे परमेश्वर। हमारी प्रार्थना है प्रभु तू हमको बदल, और भी पवित्र कर, और भी पवित्रता में तू आगे बढ़ा, और भी प्रभु तेरी महिमा में तू आगे बढ़ा प्रभु, ताकि तेरी महिमा हो जहाँ भी हम जाए प्रभु। हम नहीं चाहते कि नाश में जा रहे लोग नाश में ही चले जाए, तो हमें और भी सामर्थ्य भर कि हम उनके तक सुसमाचार ले जाए प्रभु, उनके तक हम प्रेम ले जाए, प्रेम का अनुग्रह का सुसमाचार ले जाए प्रभु। हम लोगों को प्रेम करने वाले बने परमेश्वर, चाहे वे जैसे भी हो प्रभु, हम प्रेम करने वाले बने परमेश्वर, हमें यह अनुग्रह दे परमेश्वर। हम, हम जब ये सब बातें सीख रहे हैं परमेश्वर, हमें तेरे प्रेम से भरपूर बहुतायत से तू हमारे दिलों में से तू तेरे प्रेम को उमड़ने दे, ने दे परमेश्वर, ताकि जितने भी हमारे संपर्क में आए तेरे प्रेम से बदले परमेश्वर।
प्रभु जानकर इसे शायद कोई नहीं बदलेगा, कुछ लोग बदलेंगे, कुछ लोग सहमत होंगे, पर तेरे प्रेम को पाकर कोई भी बदला हुआ नहीं रह सकता, सब बदल सकते हैं तेरे प्रेम से प्रभु। और इसलिए हम प्रार्थना करते तू हमें तेरे प्रेम से भर दे प्रभु, ताकि हम चुप न बैठे प्रभु, तेरी महिमा करते रहे प्रभु। धन्यवाद ये समय के लिए, आभारी है, बहुत कुछ आपने हमें सिखाया, समझाया, इसको ग्रहण करने के लिए और भी सीखने के लिए, गहराई से में जाने के लिए तो हमें मदद करना प्रभु। बाकी का जो अभ्यास है उसको आपके हाथों में सौंपते हैं, उसमें भी तो हमारी अगुवाई करना। यीशु मसीह के नाम से हमारी प्रार्थना आपके चरणों में लाते इसे कबूल करें, यीशु के नाम में, आमीन।